ताजनगरी में डेंगू के मरीज बढ़ रहे हैं। शुक्रवार को रामबाग के इक्कीस वर्ष के युवक में डेंगू की पुष्टि हुई। उसने एसएन मेडिकल कॉलेज में जाँच कराई थी। साथ ही जिला अस्पताल में फ़िलहाल डेंगू के दो सक्रिय मरीज़ भर्ती हैं, जिसके चलते ज़िले में डेंगू मरीजों की संख्या 18 हो गई है।
आगरा जिले में डेंगू से ग्रसित मरीजों के मिलने का सिलसिला जारी है। शुक्रवार को डेंगू का एक और मरीज मिला है, जिसकी पुष्टि शनिवार को हुई है। जिला अस्पताल में भी डेंगू से ग्रसित दो मरीज भर्ती हैं, जिसके बाद अब जिले में डेंगू मरीजों की संख्या 18 हो गई है। वहीं शुक्रवार को निजी लैब में किए गए रैपिड टेस्ट के आधार पर पाँच डेंगू के संदिग्ध मरीजों के घरों पर स्वास्थ्य विभाग की टीम पहुँची और एंटी लार्वा के छिड़काव के साथ अन्य गतिविधियाँ की गईं।
अगर जनपद आगरा की बात की जाए तो हमारे यहाँ स्थिति पूरी तरह से नियंत्रण में है। हमारी सभी टीमें सीएमओ साहब के निर्देशन में और जैसे निर्देश हमें फरवरी में निदेशक संचारी डॉक्टर ए के सिंह द्वारा एवं joint director sir doctor Vikas Singhal के द्वारा जो हमें निर्देश दिए जाए गए थे फरवरी में, हम उन्हीं पर पूरी तरह से इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, कर रहे थे और उन्हीं को कार्यान्वित करके हमने पूरे जनपद में इसी तरह से काम कराया है। और उसके इतना अच्छा काम होने के बाद फिर हम आज देख रहे हैं कि फिर भी हम स्थिति पे पूरी तरह से जो है सतर्कता बनाए हुए हैं, नज़र रखे हुए हैं।
जिला मलेरिया अधिकारी डॉक्टर नीरज कुमार ने बताया कि रामबाग निवासी 21 वर्षीय युवक में शुक्रवार को डेंगू मिला। हालाँकि उसकी स्थिति ठीक है, वह घर पर है। अस्पताल में भर्ती करने की स्थिति नहीं है। मरीज के घर व आसपास एंटी लार्वा का छिड़काव कराया जाएगा।
अगर टोटल केसेस की बात की जाए तो एलाइजा से टेस्टिंग हमारे 18 केस जो है फाइनल पुष्ट जो है हमने डिक्लेयर यहाँ आगरा में हुए हैं और सभी पर हमने पूरी सभी एक्टिविटीज़ भी कराई हैं। फ़िलहाल जिस तरह से मुख्य सचिव प्रमुख सचिव साहब के आदेश थे, शासन से जैसे जैसे निर्देश मिल रहे हैं हमें, हम उसी के अकॉर्डिंग उसी तरह से हम काम करा रहे हैं। शासन के मंशा के अनुरूप ही काम सब हो रहे हैं आगरा में। और जैसा कि अभी कहा गया कि प्राइवेट लैब्स पर भी ध्यान देकर उनसे जो केसेस डिक्लेयर हो रहे हैं, आरडीटी केसेस या संभावित डेंगू केसेस, हम उन्हीं सभी की लिस्ट मंगा रहे हैं और डेली की डेली हमारी टीमें सब उन पर पूरी तरह से एक्टिविटीज़ कर रही हैं, जिसमें जिसमें कि anti larval spray, source reduction और हाउस स्प्रे और फोगिंग नगर निगम के सहयोग से हम करा रहे हैं। वहाँ पर हम अपने डीबीसी वर्कर्स और अपने एम अपनी एमआईज को लगाकर बहुत अच्छे से जो है स्वास्थ्य शिक्षा भी दे रहे हैं।
डीएमओ आगरा ने बताया कि जिले में करीब 12 निजी लैब में डेंगू की जाँच की जा रही है। इसमें से सभी अस्पतालों की ओर से डेंगू की जाँच रिपोर्ट स्वास्थ्य विभाग को नहीं उपलब्ध कराई जा रही है। चार से पाँच की ही रिपोर्ट मिल रही है, जबकि विभाग ने सभी लैब को अनिवार्य रूप से डेंगू की रिपोर्ट भेजने के निर्देश दिए हैं। शासन स्तर से भी इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किए गए हैं।
जिस भी क्षेत्र में कोई हमें संक्रमित पेशेंट मिलता है, हमारी पूरी कंप्लीट टीम, जिसमें कि हमारे एम हमारे फील्ड वर्कर्स और अभी हमने डोमेस्टिक ब्रीडिंग चेकर्स के नाम से डीबीसी रखे हैं, उनको हम क्षेत्र में भेजकर उस क्षेत्र में अवेयरनेस और हेल्थ एजुकेशन देकर पूरी तरह से प्रचार प्रसार करके हम क्षेत्र की जनता को जागरूक भी कर रहे हैं।
विभाग द्वारा जल्द ही ग्रामीण एवं क्षेत्रीय शहरों में जागरूकता अभियान चलाया जाएगा, जहां स्कूलों के साथ साथ सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाली संस्थाओं की भी मदद ली जाएगी और लोगों को डेंगू से बचाव के प्रति जागरूक किया जाएगा। सी न्यूज़ के लिए अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट।